अगर आपको कुछ यूनिक सा खाना है, सब्जियाँ खा खा कर अब बोर हो गए हैं तो एक बार इस तरीके से मछली के फ्लेवर वाली ये सब्ज़ी बनाइएगा। एक बार अगर आपने इस बेसन की सब्ज़ी को खा लिया ना तो बार बार इसे खाना पसंद करेंगे। हफ्ते में तो दो बार आप बनवा ही लेंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसलिए हम लेते हैं बेसन। जितना भी आपको बनाना है, यहाँ पे दो कप के करीब हमने बेसन लिया। इसमें हम डाल देते हैं कस्तूरी मेथी हाथ पे क्रश करके। यहाँ पे हम लेते हैं चिली फ्लेक्स एक चौथाई चम्मच, उसको हम डाल देते हैं। और अब इसमें हम डाल देते हैं नमक थोड़ा सा, क्योंकि अभी हमें ग्रेवी में भी नमक आगे डालनी है तो अभी इसमें तो हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। यहाँ पे एक चौथाई चम्मच हम नमक डाल देते हैं। अब इसमें हम डाल देते हैं थोड़ी सी हल्दी पाउडर, जिससे कि इसका कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला, जिसके जिससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। और गरम मसाला डालने के बाद बस इसको हाथ से हम मिक्स कर देते हैं। यहाँ पे देखिए मसाले को हम बेसन में अच्छी तरह से हल्के हल्के हाथ से मिक्स करते हुए अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी, एक चम्मच के करीब, और इसको हम गूँथेंगे। फिर थोड़ा पानी डालेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बेसन को गूँथ लेना है। बिल्कुल हार्ड सा डो हमें लगाना है। यहाँ पे देखिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए यहाँ पे हमने तीन मिनट में ही बेसन को अच्छी तरह से गूँथ लिया है, बेसन इकट्ठा हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा ऑयल डाल देते हैं और ऑयल डालने के बाद इसको हम चिकना कर लेंगे, क्योंकि ऑयल नहीं डालेंगे तो बहुत ही ज़्यादा चिपकता है बेसन। तो यहाँ पे थोड़ा सा ऑयल जैसे हमने डाला और बेसन जो है बिल्कुल चिकना सा हो गया है और इसको हाथ से मसलते हुए हम इकट्ठा कर लेते हैं और हाथ को साफ़ कर लेते हैं। अब हम लेते हैं दो लोइयाँ काटते हैं और दो लोइयों काट करके बड़े बड़े साइज़ की लोइयाँ काट करके यहाँ पे उसको हाथ पे एक को हम लेते हैं और गोल गोल करके बड़ा सा पूड़े का आकार दे देते हैं। तो यहाँ पे मोटा ही रहेगा, इतना बड़ा दो ही हम बना रहे हैं, थोड़ा मोटा रहेगा तभी इसको जब हम काटेंगे तो बिल्कुल मछली के शेप में आएगा। यहाँ पे इतना बड़ा इसको हमने कर लिया है पूड़े के आकार का। और फिर जो दूसरी वाली लोई है इसको भी इसी तरीके से हाथ पे लेंगे और गोल गोल करके दाब देते हैं, इसे भी रोटी का आकार दे देंगे पूड़े का। और दोनों को बनाने के बाद इसको हमने उसी कटोरी में रख दिया है। और फिर एक को हम लेते हैं हाथ पे और यहाँ पे हम लेते हैं पेन, जो कि हर किसी के घर में मिल जाएगा, सभी के बच्चे बड़े कोई हो ये तो रहता ही है। इसको हम लेते हैं या कोई आप डंडी ले सकते हैं, स्टिक इतनी पतली होनी चाहिए। और इसको अच्छी तरह से किनारे पे ले जाके हमें सेट करना है, बीच में भी नहीं करना है, किनारे पे ले जा करके इसको दाब करके सेट कर देना है। और फिर इधर से इसका मुंह बंद कर देना है बेसन का और इसको अपनी हाथ से उंगली, हाथ की उंगली से इसको चिकना कर देना है। इसका मुंह जितना भी है इधर बंद हो जाए, केवल बीच में ही जो पेन जहाँ पे हमने लगाया है उतना ही इसमें होल रहे। यहाँ पे देखिए इसको अच्छी तरह से हमें सेट करने के बाद पेन को निकाल लिया है। यहाँ पे देखिए अच्छी तरह से इसमें बिल्कुल अच्छी तरह से छेद हो गया है और इसको ऐसे रहने देते हैं। अब जो दूसरा वाला है इसको भी इसी तरीके से हम हाथ पे लेंगे और बीच में किनारे के साइड हमें पेन को रख देना है। और रखने के बाद यहाँ पे फोल्ड कर देते हैं और फोल्ड करते ही इसके मुंह को हम बंद कर देंगे। अच्छी तरह से चिकना करते जाएंगे और थोड़ा सा ऊपर उठा करके मुँह को हम बंद कर देते हैं। वैसे तो ये मोटा ही रहेगा। और फिर इसमें भी से भी हम हाथ से पेन को निकाल लेते हैं। यहाँ पे दोनों जो है बन करके तैयार हो गए हैं। अब हमने पानी बॉयल करने के लिए रख दिया था। बॉयल पानी में इसको डाल देते हैं दोनों बेसन के नाश्ते को और इसको हमने डालने के बाद इसको ढक देते हैं पाँच मिनट के लिए। यहाँ पे एक चम्मच हमने तेल डाल दिया है और तेल डालने के बाद इसको हम बॉयल होने देते हैं और पाँच मिनट तक ढक करके यहाँ पे हमने बॉयल कर लिया। अच्छी तरह से ये बॉयल हो गया है, इसको हम अब निकाल लेंगे। अच्छी तरह से अंदर से बाहर तक पक गया है और इसके अंदर जो छेद है, काफ़ी सारा पानी है तो इसको हम खड़ा करके निकाल लेंगे और प्लेट में इसको डालते जाएँगे। दोनों को इसी तरह से निकालना है ताकि इसमें बिल्कुल भी पानी ना रहे। और यहाँ पे प्लेट में रखने के बाद इसको हम ठंडा होने देते हैं पंद्रह मिनट के लिए। और पंद्रह मिनट बाद आप लीजिए चॉपर और चॉपर पे इसके छोटे पतले पतले पीस कर लीजिए। आप मोटे भी कर सकते हैं या पतले भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमने बहुत मोटा पीस नहीं रखा था, पतला पतला ही रखा था। तो यहाँ पे इसको हम काट लेते हैं और जो थोड़ा मोटा था उसमें से भी हम दो दो कर लेते हैं। यहाँ पे एक कर, एक को काट करके हमने तैयार कर लिया है। इसको हम रखते हैं दूसरी प्लेट में। और फिर जो दूसरा वाला है, यहाँ पे देखिए इसका जो काटने के बाद इसका जो शेप आया है, देखिए बिल्कुल मछली के आकार का है। और यहाँ पे दूसरा वाला नाश्ता इसको भी काट लेते हैं और रखते हैं इसी प्लेट में। और यहाँ पे एक कट गया है, अब हम चलिए बनाते हैं इसी से सब्ज़ी। और इसके लिए यहाँ पे हमने प्याज, टमाटर को बिल्कुल बारीक वाले शेप में काट लिया है, बारीक बारीक। और फिर हम लेते हैं मसाले। और मसाले में धनिया, जो भी खड़े मसाले हैं, इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, लौंग, मरीच जितने भी होते हैं, यहाँ पे अदरक है, लहसुन है, यहाँ पे लाल मिर्च है और प्याज है। इन सभी को हमने इकट्ठा प्लेट में रख लिया है। इसको हम डालते हैं मिक्सी के जार में। और जार में डालने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा पानी। मसाले को पीसने के लिए थोड़ा सा पानी डालने की ज़रूरत पड़ती है, तभी जो मसाला है अच्छी तरह से मसाले का पेस्ट बन पाता है। और यहाँ पे इसका पेस्ट बन गया है, मसाला पिस गया है। अब इसको इसी में हम रहने देते हैं, गैस पे हम चढ़ा देते हैं कढ़ाई और उसमें हम डालते हैं सरसों का तेल। तेल आप जो भी खाते हैं डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम सरसों का तेल डालते हैं। तड़के में हम मेथी डाल देते हैं। यहाँ पे एक लाल मिर्च, दालचीनी का टुकड़ा, दो काली मिर्च और दो लौंग, इतने को हम डाल देते हैं और तड़के को जलने देते हैं। यहाँ पे देखिए थोड़ी सी हींग भी हमने डाल दी है और जब तड़का जल जाएगा तो जो प्याज हमने काट करके रखे हैं उसको डालते हैं और प्याज को हम चला देते हैं। और यहाँ पे प्याज को चलाने के बाद अभी इसको प्याज को हम ढक देते हैं। और ढकने के बाद एक बार बीच में और भी हमने चलाया था, कैमरा ऑफ था, यहाँ पे हमने टमाटर भी डाल दी थी। टमाटर प्याज को साथ में हम गला लेते हैं और जो दोनों टमाटर और प्याज अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए तब इसमें हम डाल देंगे जो मसाला हमने पीस करके रखा है उसको डाल देते हैं। और मसाले को अच्छी तरह से प्याज टमाटर में मिक्स कर देते हैं, चला देते हैं। फिर इसको हम ढक देते हैं। मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी धुल करके हमने डाल दिया था और इसको बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। अब इसमें हम डाल देते हैं हल्दी पाउडर आधा चम्मच के करीब और यहाँ पे हम डाल देंगे, यहाँ पे हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे हम डाल देते हैं थोड़ी सी कस्तूरी मेथी और इन तीनों को डालने के बाद बस मसाले में इसको भी हम मिक्स कर देंगे। साथ में ये भी सभी मिक्स हो जाएँगे और यहाँ पे मसाला जो है अच्छी तरह से भूनने लगा है और इसको बीच बीच में चलाते रहेंगे। गैस को हमने धीमा कर दिया था और धीमे फ्लेम पे चलाते हुए मसाले को हमने आठ मिनट तक भून लिया है और इसमें हमें पानी बॉयल करके रखा था, पानी को डाल देते हैं। मसाले को पानी में डालने के बाद चला करके ढक देते हैं। यहाँ पे देखिए तीन मिनट बाद मसाले और पानी जो है ग्रेवी में अच्छी तरह से बॉयल आने लगी है और जब बॉयल आने लगी है तो यहाँ पे जो हमने बेसन काट करके रखे हैं इसको डाल देते हैं और इसके साथ हम पकाएंगे पाँच मिनट तक। गैस को धीमा ही रहने देते हैं और धीमे फ्लेम पे इस सब्ज़ी को हम बनाते हैं ताकि जितनी भी ग्रेवी हो ग्रेवी का स्वाद हो, अच्छी तरह से बेसन में सिमट जाए। और यहाँ पे देखिए मज़ेदार सी ये सब्ज़ी बन करके तैयार है। इसको हमने नीचे उतार लिया। इसकी थिकनेस देखिए बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। अगर आप मछली खाने के शौकीन हैं ना तो इस सब्ज़ी को ज़रूर खाइए। बहुत ही ज़्यादा मछली की फ्लेवर फ्लेवर वाली ये सब्ज़ी टेस्टी आपको लगेगी। और हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।